अगर मैं तुम्हें कहूँ कि उस झूले पे एक लड़की झूलते हुए दिख रही है तो उससे भी मेरे मन का भ्रम ही कहोगी?
नमस्कार। आज हम चर्चा करेंगे नई वेब सीरीज़ भ्रम की। भ्रम जी फाइव पर रिलीज हुई है और संगीत सिवन जो है इसके निर्देशक हैं। ये एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर है और इसकी जो कहानी है वो एक लेखिका के इर्द गिर्द घूमती रहती है। उस लेखिका के किरदार में है कल्कि कोचलिन। अब हम देखते हैं कि जो कल्कि है, यानी कि जो अलीशा है, वो एक गहरे एक्सीडेंट से, एक बड़े एक्सीडेंट से गुजरती है और पीटीएसडी से गुजर रही है, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर से गुजर रही है। उनकी बहन की भूमिका में है भूमिका चावला और उनके जो ब्रदर इन लॉ हैं वो संजय सूरी हैं। तो भूमिका चावला इस घटना के बाद, एक्सीडेंट के बाद कल्कि को अपने घर ले आती हैं शिमला में। यहाँ आने के बाद एक से एक घटनाएं शुरू होती हैं और कल्कि को कभी कोई भूत दिखता है, कोई कोई आवाज़ दिखती है और लोगों को लगता है कि जिस तरह से ये एक पीटीएसडी से गुजर रही हैं, ये इनका भ्रम है। कहानी फिर आगे बढ़ती रहती है और हम देखते हैं कि बीस साल पहले किसी लड़की का एक कत्ल हो गया था, एक स्कूल का एनवायरनमेंट है, वहाँ कुछ बच्चे होते हैं और आज के दौर में भी फिर एक कत्ल उसी जगह पे उसी तरह से हो जाता है जैसे बीस साल पहले हुआ था। अब उस कत्ल के में और इस कत्ल में क्या समानता है, क्या कनेक्शन है, या कहिए कि जो 20 साल की घटनाएं आज फिर रिपीट क्यों हो रही हैं। आप बीच-बीच में देखेंगे कि एक ए वाई करके आपको दिखता है, कहीं पेड़ पे लिखा हुआ है या कहीं टाइपराइटर पे वो टाइप हो जाता है। तो ए वाई क्या है, मतलब ए वाई क्या ये अलीशा और उनके हस्बैंड यश के साथ कोई कनेक्शन है जो कि यश अब एक्सीडेंट में गुजर चुके हैं, या फिर कोई दूसरी कहानी है। इस सीरीज़ का नाम दिया गया है भ्रम और इस भ्रम जाल में आप भी उलझते चले जाते हैं। आपको कई तरह की चीज़ें दिखती हैं, आपको लगता है कि हाँ ये सही में एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, फिर कभी लगता है कि ये एक कोई भूत की कहानी हो सकती है, फिर हम देखते हैं कि जंगल में आदिवासियों का कोई देवता है और कहानी उससे जुड़ी हुई हो सकती है। कहानी के कई स्तर आपके साथ चलते रहते हैं, कई लेयर्स में कहानी चलती रहती है। तो जो आज की घटनाएं हैं और 20 साल पहले की घटनाएं हैं, उसका कनेक्शन फिर धीरे-धीरे आपके सामने खुलता रहता है, नए-नए कैरेक्टर्स आते रहते हैं, कुछ नई चीज़ें भी धीरे-धीरे आपको पता लगती रहती हैं और इस क्रम में जो आपका इंटरेस्ट है, जो आपका जुड़ाव है, वो लगातार बना ही रहता है।
भ्रम की कहानी मैं आपको पूरी तो नहीं बता सकता, क्योंकि जब अगर मैंने पूरी कहानी बता दी तो आपका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इस कहानी की खूबसूरती यही है, इस कहानी की खासियत यही है कि इसके जो सीन्स हैं, इसके सीक्वेंस हैं, वो पल पल बदलते रहते हैं और उसके साथ साथ आपकी सोच भी बदलती रहती है। कभी आपको ये साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर लग सकता है, कभी ये भूत प्रेत की कहानी लग सकती है और कभी जो हम देखते हैं कि एक काल्पनिक किरदार है या फिर आगे पता चलता है कि वो काल्पनिक नहीं है या जो भी, तो वो किरदार जो है वो जंगल का जो राजा है, जो कि सींग वाला एक व्यक्ति है और वो सभी गलतियों को रोक देता है, या किसी किसी का कहना है कि वो अगर खुद भी गलती करे तो क्या होगा। इन सारे सवालों से आप उलझते रहते हैं और ये सारे सवाल आपको बांधे रहते हैं। आप एक एक करके एपिसोड देखते चले जाते हैं। आठ एपिसोड की कहानी है। इसमें कई चीज़ें हैं जो ख़ास हैं, जिसको मैं अलग से बताना चाहूँगा। जैसे कि आजकल वेब सीरीज़ में एक चलन है कि इसमें भाषा की मर्यादा का ध्यान नहीं रखा जाता, कई गाली गलौज भरी होती हैं। ऐसा इसमें कुछ नहीं है, एकदम साफ़ सुथरी भाषा है, बहुत अच्छे से डायलॉग्स लिखे गए हैं और बहुत ही अच्छे से उनकी अदाकारी भी की गई है। दूसरी खास बात है इसके लोकेशन की। लोकेशन शिमला की है, कहानी शिमला में दिखाई जा रही है और हरे भरे जंगलों के बीच रहस्य का जो एक क्रम है, तो आपको बहुत ही खूबसूरत नज़ारे बार बार दिखते रहते हैं। इसके में संगीत बहुत बढ़िया है और जो टाइटल सॉन्ग है वो वाकई लाजवाब है, वो आपको अलग से भी आप सुनने का उसका मज़ा ले सकते हैं। अभिनय की बात करें तो कल्कि एक बेहतरीन अदाकारा हैं और उन्होंने कई बार इसे साबित किया है। इस सीरीज़ में भी उन्होंने ये दिखाया है कि किसी प्रकार का रोल हो वो बहुत ही अच्छे से उसे कर सकती हैं और उनकी जो एक्टिंग है वो कहीं भी आपको बनावटी नहीं दिखती और जो भी इमोशंस हैं, जो या तो स्ट्रेस है या भय है या डिस्ट्रेस है, वो सारा आपको उनके एक्टिंग में साफ नज़र आता है। भूमिका चावला, संजय सूरी, एजाज़ खान, कई कलाकार हैं इसमें और सभी अपने अपने जगह पे अच्छे लगे हैं। कहानी में एक दो चीज़ें हैं जो थोड़ी खटकती हैं। वो ये कि कहानी का में आप देखते हैं कि जो इंस्पेक्टर है उसका एक डॉक्टर की पत्नी के साथ संबंध रहता है और शुरू के एक दो एपिसोड में वो दिखाया गया है। अब इस पूरी कहानी में इसका क्या मतलब था, इसकी क्या ज़रूरत थी, ये आपको समझ में नहीं आता। हाँ, बेवजह जो है सेक्स का तड़का लगाना भी अच्छा नहीं है। दूसरी एक बात जो थोड़ी खटकती है वो ये है कि जब आप अंत में जा कर के देखते हैं, जो एक इस तरह का सस्पेंस बना हुआ था, एक थ्रिल आपके मन में था और जा कर के वो जो ख़त्म होती है वो एक स्वीकारोक्ति पे ख़त्म हो जाती है। तो इसको थोड़ा दूसरी तरह से दिखाया जा सकता था कि आ, कोई खुद ही आकर के स्वीकार कर ले, उससे बेहतर है कि उसकी जो भी चीज़ें हैं, जो भी रहस्य है, उसकी एक, एक खोज की जाए।
सीरीज़ बहुत ही अच्छी बनी हुई है, आप चाहें तो इसे लगातार देख सकते हैं। हालांकि आठ एपिसोड एक साथ देखना थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर आप कल्कि के फ़ैन हैं, कल्कि के एक्टिंग के, के चाहने वाले हैं और अगर आपको साइकोलॉजिकल थ्रिलर में इंटरेस्ट है तो आपको ये सीरीज़ ज़रूर देखनी चाहिए। भ्रम के बारे में आज इतनी ही बात। आगे किसी और वेब सीरीज़ के बारे में हम अपनी चर्चा लेकर आएंगे। तब तक आप हमारे वीडियोस को देखिए, हमारे चैनल को पसंद करिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर ही करिए। नमस्कार।